मुझाइब वीडियो तो आज की इस वीडियो में हम रिव्यू करने वाले है एक ब्रैंडेट बैड्मिंटेर रैक इंडी की जो हने वाली है वीडियो को अंतक जरूर देखना और आपने अवे तक चैनल का सबस्क्राइब नहीं किया होगा तो चैनल को भी सबस्क्राइब कर लीजिए और दावा दीजिए बेल आइकोन को उससे आपको नए आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल चाहे तो चलिए बि पंपानी लाइंग्वेज में G1 की कट ही मेरे में आती है मतलब जी वन मतलब फूर इंचीज घो यो बड़े वाली वाली गृफ्साइज होता है उसे जी 1 कहा जाता है मतलब इस रैकेट में आपको G1 का टागरी की ग्रिप साइज मिलती है पूरी रैकेट ग्राफइट के साथ बनी होती है जो बहुत ही लॉंग लास्टिंग ड्यूरेबल होती है बहुत लोगों का कहना होता है कि अगर रैकेट में थीन शाफ्ट होगा तो रैकेट जल्दी तूट जाती है तो उन लोगों के लिए ये बहुत ही प्लस पॉइंट होने वाला है कि इस रैकेट में थिकर शाफ्ट है थोड़ा shaft इसका ठीक है तो उससे आपको एक plus point पोने वाला है तो aerodynamic design के साथ आपको ये racket देखने के लिए मिल जाती है जो देखने में बहुत ही खुबसुरत लगती है ये racket आपको stiff flex के साथ मिलती है जो defense के लिए बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही होता है अगर आपके racket का flex जादा flexible हुआ तो attacking के लिए बहुत ही फायदे मन्द होता है और आपके racket का shaft अगर stiff flex हुआ तो वो defense के लिए बहुत ही बढ़िया होता है उससे आपको जो defensing में जो speed होने वाली है आपकी defense करने के लिए वो बहुत ही बढ़ जाते है in comparison to flexible shaft में यह racket one piece आती है इसमें कोई भी dejoint नहीं होता तो यह पूरी racket एक material से बनी होती है यह racket आपको headlight category में देखने के लिए मिल जाती है जो आपको defensing में again होती help करने वाली है जो लोग double scale प्रेफर करते हैं उनके लिए apex विना पे 232 एक best option होने वाला है तो इस racket की जो buying link है वो आपको नीजे description में मिल जाएंगी वहाँ से आप इस racket को buy कर सकते हैं offers में doubles के लिए यह racket बहुत ही अच्छी है और इस racket के साथ आपको light hit मिलता है जो again defense के लिए बहुत ही अच्छा होता है link in the description isometric head shape के साथ यह racket आपको देखने के लिए मिल जाती है जो आपको strokes पे ज्यादा perfection देती है इस racket का weight 85 gram आता है मतलब company language में बोले तो G4 category में यह racket आपकी आती है G4 माने तो 85 to 89.9 grams के बीच में जो racket के weights होते है उस racket में यह racket आती है तो again यह racket आटाइकिंग के लिए भी बहुत ही आच्छी होने वाली है इसके grip थोड़ी heavy है और hit थोड़ा light है जो defense के लिए बहुत ही अच्छा होने वाला है आप इस racket को max tension 38 LBS तक लगवा सकते है जो बहुत ही मतलब बहुत ही ज्यादा max tension है जो कोई भी नहीं लगा था आप अगर इस racket में 28 to 32 LBS तक भी लगा लोगे तो आपके लिए यह बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही हो सकती है और ज्यादा भी हो सकती है तो यह था racket का रिव्यू अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को एक लाइक जरूर देने चैनल का भी तक सब्सक्राइब नहीं कि होगा तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजे क्योंकि हम ऐसी नहीं नहीं वीडियो आपके ल प्राइब